हेलो फ्रेंड्स, अभी हम डिस्कस करेंगे चैप्टर सेकंड पॉलिनोमियल, Class IX का चैप्टर है। इसके एक्सरसाइज 2.4 का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। Determine which of the following polynomials has x plus one a factor. और इस फर्स्ट पार्ट गिवन है x cube plus x square plus x plus one. हमें डिटरमाइन करना है, कुछ पॉलिनोमियल गिवन है और उसके अंदर क्या दे रखा है चेक करना है कि x प्लस वन उस पॉलिनोमियल का फैक्टर है या नहीं है। यहाँ से हम क्या करेंगे, फैक्टर थ्योरम का यूज कर लेंगे। फैक्टर थ्योरम में हम क्या करते हैं, जिससे भी डिवाइड करते हैं उसको हम किसके इक्वल रखते हैं, जीरो के इक्वल रखते हैं। जी उसकी जीरो के इक्वल रखने के बाद x की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं। जो भी x की वैल्यू होती है वो हम क्या करते हैं, उस पॉलिनोमियल में पुट करवा लेते हैं। अगर आपका आंसर जीरो आता है तो इसका मतलब फैक्टर होगा, और अगर जीरो नहीं आता है तो इसका मतलब फैक्टर नहीं होगा। तो इसको सोल्व करेंगे तो क्या कर लेंगे, इसको लेट कर लेंगे। लेट पी एक्स पॉलिनोमियल है किस वेरिएबल के अंदर, एक्स वेरिएबल के अंदर। पी एक्स किसके इक्वल आ गया, x cube plus x square plus x plus one के इक्वल आ गया। यहाँ से हम जिससे डिवाइड कर रहे हैं तो इसमें दे रखा है x plus one is a factor of P x. P x का मतलब इस पॉलिनोमियल का फैक्टर है। चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो अगर फैक्टर है तो इसको क्या कर लेंगे, जीरो के इक्वल रख लेंगे। जैसे ही जीरो के इक्वल रखेंगे तो यहाँ से अपने पास क्या आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी। x की वैल्यू कितनी आ गई, प्लस का वन था, ट्रांसपोज करने के बाद किसका हो गया, माइनस का वन हो गया। अब x की वैल्यू को हम क्या कर देंगे, इस गिवन पॉलिनोमियल में पुट कर लेंगे। तो पी एक्स की जगह माइनस वन रखेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का स्क्वायर प्लस एक्स की वैल्यू माइनस वन प्लस का वन। जहाँ भी x दिख रहा था वहाँ पे हमने x की जगह क्या नोट कर दिया, माइनस का वन नोट कर दिया। अब पावर अपने पास कैसी है, ओड नंबर, तो ब्रैकेट में अगर माइनस का साइन है तो किसका रहेगा, माइनस का, और वन का क्यूब क्या होता है, वन। पावर कैसी है, इवन नंबर, तो ब्रैकेट में माइनस का जो साइन है वो किस में चेंज हो जाता है, प्लस में। अब बाहर वाला साइन भी देखेंगे तो ये प्लस में हो गया था और ये भी प्लस में है, तो प्लस प्लस क्या होता है अपने पास, प्लस, और वन का स्क्वायर क्या आएगा, वन। ये प्लस का, ये माइनस का, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, और ये अपने पास क्या हो गया, प्लस का वन। तो अब यहाँ से आपने क्या देखा, माइनस का वन और माइनस का वन, माइनस के एक साथ नोट कर लेंगे और प्लस के एक साथ नोट कर लेंगे, तो क्या हो गया, माइनस का टू, और वन प्लस वन कितना हो गया, प्लस का टू।
टू माइनस का है और टू प्लस का है तो अपने पास आंसर कितना आ जाएगा यहाँ से जीरो। अगर जीरो आ रहा है तो इसका मतलब x प्लस वन क्या होगा, इसका फैक्टर होगा, अदरवाइज इसका फैक्टर नहीं होगा। X plus one is a factor of x cube plus x square plus x plus one. तो x प्लस वन क्या है, इसका फैक्टर है। ओके, सेकंड पार्ट गिवन है x की power four plus x cube plus x square plus x plus का वन। तो हमने लेट कर लिया इसको p x। P x let करने के बाद अब इसमें क्या दे रखा था, x प्लस वन इसका फैक्टर है या नहीं है चेक करना है। तो क्या करेंगे हम, x प्लस वन को जीरो के इक्वल रख लेंगे, इसका जीरो निकाल लेंगे। तो इसका जीरो अपने पास कितना हो जाएगा, प्लस का वन था, ट्रांसपोज करने के बाद किसका हो गया, माइनस का वन। तो यानी कि x की वैल्यू जो अपने पास माइनस वन आई है, इसको हम क्या करेंगे, इस पॉलिनोमियल में पुट कर लेंगे। तो पुट करने के बाद अपने पास p माइनस वन जो आएगा वो चेक करते हैं किसके इक्वल आता है। तो माइनस वन की पावर फोर प्लस एक्स की जगह क्या आ जाएगा, माइनस वन पावर थ्री है, नोट कर दिया हमने, प्लस माइनस वन का स्क्वेयर प्लस माइनस का वन प्लस का वन, जहाँ भी x था वहाँ पे हमने x की वैल्यू को पुट कर लिया। अब देखिए यहाँ पे पावर कैसी है, इवन नंबर है। अगर पावर इवन नंबर है तो इसका मतलब ये जो माइनस का साइन है किस में हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, और वन की पावर कुछ भी हो क्या रहेगा, वन रहेगा। पावर कैसी है, ओड नंबर, ब्रैकेट के अंदर माइनस का साइन है तो क्या रहेगा, माइनस का ही रहेगा। तो साइन पहले हम नोट कर लेते हैं। तो यहाँ पे माइनस का साइन और यहाँ पे प्लस का साइन, तो प्लस माइनस हमारे पास कैसा फाइनली जो साइन आएगा वो कैसा आएगा, माइनस का आएगा। वन का क्यूब कितना होता है, वन। अब यहाँ भी चेक कर लें, पावर इवन नंबर है, इवन नंबर का मतलब जो टू से डिवाइड हो जाता है, ओड नंबर का मतलब जो टू से डिवाइड नहीं होता है। तो इवन नंबर के केस में अगर प्लस का साइन है तो प्लस ही रहता है, और अगर माइनस का साइन है तो वो क्या हो जाता है अपने पास, प्लस का आ जाता है। तो यहाँ पे प्लस का साइन आ गया, ठीक है, और बाहर भी कैसा है प्लस, तो प्लस प्लस क्या हो जाता है प्लस, और वन का स्क्वायर कर लेंगे। अब वन का स्क्वायर क्या होता है वन, प्लस माइनस क्या हो गया अपने पास माइनस, और ये क्या हो गया प्लस का वन। अब चेक कर लेते हैं, देखिए वन प्लस के एक साथ नोट कर लेते हैं और माइनस के एक साथ नोट कर लेते हैं। तो प्लस का वन और एक ही प्लस का वन और एक ही प्लस का वन, कितने वन हो गई थ्री, और माइनस के वन कितने हैं टू, तो थ्री माइनस टू अपने पास कितना बच रहा है वन। तो अब क्या ये जो वन आया है अपने पास ये जीरो के इक्वल है, ये जीरो के इक्वल तो नहीं है, नहीं है तो इसका मतलब ये इसका फैक्टर नहीं है। तो x plus one, so x plus one is not the factor of, तो ये अपने पास किसका, x की power four plus x cube plus x square plus x plus one का फैक्टर नहीं है। थर्ड पार्ट, पॉलिनोमियल को हमने लेट कर लिया पी एक्स, और पी एक्स अपने पास किसके इक्वल हो गया, जो भी पॉलिनोमियल था उसके इक्वल आ गया x की power four plus three x cube plus three x square plus x plus one. अब इसमें जो गिवन है वो क्या है, x प्लस वन क्या है, इसका फैक्टर है या नहीं है, ये हमें क्या करना है, चेक करना है। तो हम क्या करते हैं, फैक्टर थ्योरम का यूज करते हैं और जो भी इसका फैक्टर है उसको हम किसके इक्वल रख लेते हैं, जीरो के इक्वल रख लेते हैं। तो x प्लस वन इसका फैक्टर था तो हमने इसको जीरो के इक्वल रख लिया। तो यहाँ से x की वैल्यू अपने पास कितनी आ गई, माइनस का वन, प्लस का वन था, इधर आएगा किसका हो जाएगा, माइनस का वन। अब हम क्या करेंगे, x की जो वैल्यू आई है इसको इस पॉलिनोमियल के अंदर पुट कर लेंगे। तो नाउ जैसे ही हम पुट करेंगे x की वैल्यू माइनस वन तो क्या रिजल्ट आएगा वो देखते हैं। माइनस वन पावर फोर है, पावर फोर लग गई, plus three minus one power three है, कितनी हो गई three, plus three into x की जगह माइनस वन पावर टू है, टू नोट कर लेंगे, x की जगह क्या हो गया माइनस का वन और प्लस का वन। तो अब इसको चेक करेंगे तो यहाँ से अपने पास ये किसके इक्वल आ रहा है वो देखिए, पावर इवन नंबर है, माइनस का साइन था प्लस में हो जाएगा और वन की पावर कुछ भी हो वन ही रहेगा। पावर ओड नंबर है, माइनस का साइन रहेगा, तो माइनस प्लस कैसा साइन लग गया माइनस का, और थ्री वन जा थ्री। पावर इवन नंबर है, माइनस का जो साइन था किसका हो जाएगा प्लस का, और प्लस प्लस क्या हो गया प्लस, और थ्री वन का स्क्वायर वन होता है, थ्री इंटू वन क्या आ गया थ्री, प्लस माइनस माइनस का वन, और ये किसका हो गया प्लस का वन। अब प्लस के एक साथ नोट कर लेते हैं और माइनस के एक साथ कर लेते हैं। तो one plus three four, four plus one कितना हो गया फाइव, और माइनस के कितने हो गए थ्री और वन फोर, तो फाइव माइनस फोर अपने पास किसके इक्वल आ गया वन के इक्वल आ गया। अब इसको चेक कर लेते हैं, क्या वन जीरो के इक्वल होता है, नहीं होता, तो ये जीरो के इक्वल तो नहीं है। अगर जीरो के इक्वल नहीं है तो इसका मतलब ये जो है इस पॉलिनोमियल का फैक्टर नहीं है। So x plus one is not the factor of जो भी पॉलिनोमियल है नोट कर देंगे, चाहे पी एक्स नोट कर लेना। एक्स की power four plus three x cube plus three x square plus x plus one, ये अपना आंसर आ गया। फोर्थ पार्ट, ये जो पॉलिनोमियल है इसको हमने क्या लेट कर लिया, पी एक्स, और एक्स प्लस वन क्या दे रखा है क्वेश्चन में, इसका फैक्टर है या नहीं है चेक करना है। तो हम क्या करेंगे, फैक्टर थ्योरम के अकॉर्डिंग x प्लस वन को जीरो के इक्वल रख के इसका जीरो फाइंड आउट कर लेंगे। तो इसका जीरो क्या हो जाएगा अपने पास, x is equal to plus का वन था, किसका हो गया, माइनस का वन हो गया। अब हम क्या करेंगे, x की जगह पे माइनस वन पुट कर लेंगे इस पॉलिनोमियल के अंदर। चलिए पुट करते हैं। तो p माइनस वन ये पॉलिनोमियल हो गया, इसमें माइनस वन रखेंगे तो ये अपने पास क्या हो गया, x की जगह माइनस वन, क्यूब है तो इसका क्यूब हो जाएगा, माइनस x की जगह क्या हो जाएगा, माइनस वन, स्क्वेयर है तो क्या हो जाएगा, स्क्वेयर, माइनस टू प्लस का रूट टू इंटू एक्स की जगह क्या हो गया, माइनस का वन, और ये क्या हो गया, प्लस का रूट टू। वन का क्यूब करेंगे तो वन का क्यूब अपने पास क्या आ जाएगा, वन, और पावर ओड नंबर है तो कैसे आएगा, माइनस का वन। पावर इवन नंबर है, माइनस का साइन है, किस में हो जाएगा, प्लस में। अब ये प्लस का वन हो गया और बाहर माइनस का है, प्लस माइनस माइनस का वन। अब यहाँ पे देखिए ये जो नंबर है कंप्लीट यहाँ से लेके और यहाँ तक ये एक ही नंबर है। अब इसको हम क्या करते हैं, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो देखिए जो वन है ये इस कंप्लीट के साथ क्या है, मल्टीप्लाई में, तो वन की पहले हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ये माइनस का वन है और ये माइनस का है, तो माइनस की माइनस से मल्टीप्लाई होगी पहले, तो ये क्या हो गया, प्लस। ठीक है, तो वन तो आपके पास हो गया, वन की किसी से भी मल्टीप्लाई करो अपने पास क्या होता है, वो नंबर सेम आता है। हमने साइन चेक कर लिया, माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, साइन लगा दिया प्लस का। ओके, अब ब्रैकेट खोल देंगे, ये आपके पास कितना हो गया, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम ही नंबर रहेगा। तो ये आपके पास हो गया, अगर बाहर प्लस का साइन है तो अंदर जैसे साइन है वैसे ही रहते हैं, और अगर बाहर माइनस होता है तो अंदर वाले साइन क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। तो अब आपके पास ये क्या रहेगा, टू, और ये क्या रहेगा, प्लस का रूट टू, और ये क्या हो गया, ये अपने नोट कर दिया रूट टू। ठीक है, भाई नहीं आया तो एक बार फिर से देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर होना चाहिए कॉन्सेप्ट जो भी है। ये तो minus two plus root two और इन टू क्या है, माइनस का वन।
ठीक है, ये है। तो आप क्या करेंगे, इस माइनस को बाहर ही रहने दो और इस नंबर को हमने क्या कर लिया, इधर वाले इस नंबर को हम सोल्व कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस की माइनस वन की टू के साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का टू, और ये माइनस की प्लस के साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस, और वन की रूट टू के साथ करेंगे तो रूट टू। ये आ गया अपने पास। अब माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का टू, और ये माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का रूट टू। तो ये आ गया अपने पास टू प्लस रूट टू। अब क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए क्या आ जाएगा अपने पास, माइनस का वन और माइनस का वन, माइनस का टू, और ये क्या है, प्लस का टू, और रूट में एक जैसी टर्म होती है तो हम क्या कर लेते हैं, उसको प्लस माइनस कर लेते हैं। जैसे कि आपको बोला जाए x प्लस एक्स कितना हो गया, टू एक्स हो गया। ऐसे ही रूट में एक जैसी टर्म है तो ये वन कुछ नहीं है, तो इसके साथ क्या लगा हुआ है, one root two plus one root two, तो कितना हो जाएगा, टू रूट टू। इस टू से ये टू कट जाएगा, एक प्लस का एक माइनस का, तो अपने पास किसके इक्वल बच गया, ये टू रूट टू के इक्वल बच गया। तो अब देखिए आप, क्या टू रूट टू जीरो के इक्वल है, नहीं है, नहीं है तो इसका मतलब ये इसका फैक्टर नहीं है। तो नोट कर देंगे, so x plus one is not the factor of x cube minus x square minus bracket में two plus root two into x plus का रूट टू। तो ये हमारा आंसर आ गया। Second question, use the factor theorem to determine whether g x is a factor of p x in each of the following cases. हमें चेक करना है फैक्टर थ्योरम का यूज करते हुए कि जो जी एक्स है ये पी एक्स का फैक्टर है या नहीं है। तो फर्स्ट केस देखिए, इसमें पी एक्स पॉलिनोमियल अपने पास गिवन है two x cube plus x square minus two x minus का वन, और जी एक्स जो है ये किसके इक्वल है, एक्स प्लस वन के इक्वल। क्वेश्चन में दे रखा है p x, p x note कर दिया, two x cube plus x square minus two x minus का वन। जी एक्स, जी एक्स अपने पास दे रखा है x plus one. Use factor theorem का करना है तो यूजिंग Factor theorem. Factor theorem के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, जो भी इसका फैक्टर है उसको हम जीरो के इक्वल रख लेंगे, यानी कि जी एक्स को हम किसके इक्वल रख लेंगे, जीरो के इक्वल। जी एक्स की वैल्यू अपने पास कितनी दे रखी है, x plus one. X plus one को हमने किसके इक्वल नोट कर लिया, जीरो के इक्वल। एक्स की वैल्यू हमने निकाल ली यहाँ से माइनस वन। जो माइनस वन है ये किसका, एक्स प्लस वन का जीरो है, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू को हम इस गिवन पॉलिनोमियल में क्या कर लेंगे, पुट कर लेंगे। तो नाउ पी एक्स की जगह क्या हो जाएगा, माइनस का वन, और यहाँ से आ गया अपने पास टू इंटू माइनस वन का क्यूब माइनस एक्स की जगह क्या हो जाएगा, माइनस वन का square minus two into x की जगह क्या हो जाएगा, माइनस का वन, और ये अपने पास क्या दे रखा है, माइनस का वन। तो यहाँ से क्या हो गया, माइनस वन का क्यूब क्या जाएगा, माइनस वन, और माइनस वन की टू से मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा, माइनस टू। वन का स्क्वायर क्या होता है, वन, और वन पावर इवन नंबर है, प्लस में आ गया, ये प्लस का ये माइनस का कैसा हो गया, माइनस का वन। यहाँ पे प्लस का साइन है, ठीक है, तो ये प्लस का है, पावर इवन नंबर है तो क्या हो जाएगा, प्लस का साइन हो जाएगा, और वन का स्क्वायर वन, तो ये प्लस का ये भी प्लस का, तो यहाँ पे प्लस का वन आ जाएगा। ये हो गया प्लस का वन, माइनस माइनस क्या हो गया अपने पास, प्लस टू, और ये क्या है, माइनस का वन। अब प्लस के एक साथ नोट कर लेते हैं और माइनस के एक साथ नोट कर लेते हैं। तो ये अपने पास कितना हो गया, माइनस का टू और माइनस का वन, माइनस का थ्री, और प्लस का वन और प्लस का टू कितना हो गया, प्लस का थ्री, और थ्री माइनस थ्री किसके इक्वल आ रहा है, जीरो के इक्वल। ये जीरो के इक्वल आ गया, तो इसका मतलब जो जी एक्स होगा ये क्या होगा, फैक्टर होगा किसका, पी एक्स का। तो hence g x is a factor of p x. तो जो जी एक्स है ये पी एक्स का फैक्टर है। Second part, p x is equal to x cube plus three x square plus three x plus one, और जी एक्स दे रखा है एक्स प्लस टू। हमें चेक करना है फैक्टर है या नहीं है, तो सोल्व करते हैं। हियर अपने पास जो भी है वो नोट कर लेंगे। यहाँ पे पी एक्स जो है ये क्या दे रखा है, x cube plus three x square plus three x plus का वन।
जी एक्स किसके इक्वल दे रखा है, एक्स प्लस टू के। किसका यूज करना है, फैक्टर थ्योरम का यूज करना है, using factor theorem. Factor theorem में हम क्या करेंगे, जो भी इसका फैक्टर है चेक करने के लिए उसको हम किसके इक्वल रखेंगे, जीरो के इक्वल रखेंगे। तो जी एक्स इसका फैक्टर है, इसको हमने किसके इक्वल रख लिया, जीरो के। तो यहाँ से जी एक्स की वैल्यू क्या है अपने पास, x plus two, x plus two किसके इक्वल आ गया, जीरो के। और यहाँ से अपने पास क्या हो जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी कितनी, माइनस टू। एक्स की वैल्यू को हम क्या करेंगे, पुट कर लेंगे इस पॉलिनोमियल के अंदर। पुट करते हैं, एक्स की जगह माइनस टू रखना है, माइनस टू का whole cube plus three into minus two का स्क्वायर प्लस थ्री इंटू माइनस का टू प्लस का वन। अब देखिए पावर कैसी है, ओड नंबर, ब्रैकेट में माइनस का साइन है, कैसा रहेगा, माइनस का। टू का क्यूब कितना होता है, एट। इसको देखिए पावर कैसी है, इवन नंबर, ब्रैकेट में कैसा साइन है, माइनस, तो कैसा हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। और ये प्लस का साइन, ये भी प्लस का साइन, तो साइन तो हो गया प्लस का। अब टू का स्क्वायर करेंगे, कितना होता है, फोर, और फोर की थ्री से मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व। ये माइनस का साइन और ये प्लस का साइन, प्लस माइनस अपने पास क्या हो जाएगा, माइनस थ्री टू जा सिक्स, और ये क्या हो गया, प्लस का वन। अब यहाँ से माइनस का एट और माइनस का सिक्स कितना हो गया, माइनस का फोर्टीन, और प्लस का ट्वेल्व और वन थर्टीन, कितना आ गया अपने पास यहाँ से, माइनस का वन। अब क्या माइनस वन जीरो के इक्वल है, ये जीरो के इक्वल तो नहीं है। अगर ये जीरो के इक्वल नहीं है तो इसका मतलब जी एक्स जो है ये पी एक्स का फैक्टर नहीं है। Hence g x is not a factor of p x. जो जी एक्स है ये पी एक्स का फैक्टर नहीं है। Third part, p x is equal to x cube minus four x square plus x plus का सिक्स, और जी एक्स गिवन है एक्स माइनस थ्री। सोल्व करेंगे इसको तो अपने पास लेट हेयर नोट कर देंगे, पी एक्स जो है ये दे रखा है x cube minus four x square plus x plus का सिक्स, और जो जी एक्स है ये हो गया अपने पास x minus three. Using factor theorem, factor theorem का यूज करेंगे जो जी एक्स है इसको किसके इक्वल रख लेंगे, जीरो के इक्वल रखेंगे। इसका मतलब जी एक्स की वैल्यू को जीरो के इक्वल रखना है और यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी अपने पास माइनस का थ्री था, किसका, प्लस का थ्री। जो x की वैल्यू है इसको हम क्या कर लेंगे, पुट कर लेंगे x is equal to three in P x. तो पी एक्स का मतलब इस पॉलिनोमियल के अंदर हम x की वैल्यू को पुट कर लेंगे। तो p x की जगह कितना हो जाएगा, three is equal to x की जगह थ्री का cube minus four into x की जगह थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स की जगह थ्री प्लस का सिक्स। थ्री का क्यूब कितना होता है, ट्वेंटी सेवन। यहाँ पे थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, प्लस माइनस माइनस का थर्टी सिक्स आ जाएगा, प्लस का थ्री और प्लस का सिक्स। अब यहाँ से अपने पास ये किसके इक्वल आ गया, देखिए ट्वेंटी सेवन और plus three thirty plus six thirty six और माइनस का थर्टी सिक्स, तो ये अपने पास आ गया जीरो। जीरो आ गया तो इसका मतलब जो जी एक्स है ये क्या है, पी एक्स का फैक्टर है। तो hence g x is a factor of P x. तो जो जी एक्स होगा ये पी एक्स का फैक्टर होगा। तो ये था अपना सेकंड क्वेश्चन का third part. Okay, thank you friends.